तो पान हम खा रहे हैं, हाँ? अब चलते हैं इस दुकान में। हे गाइस, तो आज हम आए हैं Toronto के इंडियन बाज़ार। इसका नाम है Gerard Indian Bazaar. रीज़न ये है क्योंकि ये जेरार्ड स्ट्रीट ईस्ट पे बना हुआ है। सो आज हम यहाँ आए और हमने सोचा यार इससे अच्छा दिन क्या हो सकता है, जब दिवाली से एक पहले वाला वीकेंड है आज। सो हमने सोचा इससे अच्छा दिन क्या हो सकता है एक इंडियन बाज़ार में आने का। So we are very excited कि आज हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। सो बस हम भी एक्सपीरियंस करते हैं और साथ में आपको भी दिखाते हैं। So let's go.
हमारा पहला स्टॉप ओवर है एक इंडियन स्टोर। यहाँ पे काफ़ी कुछ इंडियन कपड़े और एक्सेसरीज दिख रही हैं। इसका नाम है कला केंद्र। सो अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। दिए भी बहुत सुंदर सुंदर मिल रहे हैं यहाँ पे और फुलझड़ियाँ भी हैं। वो नहीं पता कि कितना हम जला सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आप ऐसे ही सड़क पे जाके पटाखे नहीं जला सकते, लेकिन फिर भी हम लेने वाले हैं और देखते हैं क्या पता मौका मिल जाए।
दिए तो मिल रहे हैं मगर मुझे इंटरेस्ट ज़्यादा इस पे आ रहा है। लेस का इंडियन मैजिक मसाला, ये हर जगह नहीं मिलता, ये भी पक्का लेने वाले हैं हम।
अब हम एक और शॉप के बाहर खड़े हैं जिसका नाम है बॉम्बे फैशन और इसके सामने भी काफ़ी इंडियन कपड़े दिख रहे हैं, स्पेशली इंडियन गाउन्स भी दिख रहे हैं जो हम नाइट या रात में पहनते हैं। तो समर्स में ये लिए जा सकते हैं। मुझे पता नहीं था यहाँ मिलते हैं, तो मैं तो सोच रही थी INDIA से ही लाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ भी मिलते हैं तो समर में ज़रूर लेंगे। और अभी अंदर चल के देखते हैं कि और क्या क्या है।
यहाँ पे मेंस के भी शॉर्ट कुर्ते वगैरह होते हैं ना, वो सब भी मिल रहा है।
काफ़ी अच्छी शॉप थी, अच्छा खासा सामान था इंडियन वगैरह। आपको थोड़ा कॉटन वगैरह का भी कुछ चाहिए हो तो मिल सकता था और प्राइसेस भी सही थे, तो चेकआउट किया जा सकता है।
सो ये यहाँ पे यहाँ की सबसे बड़ी, मतलब सबसे बड़ी है पता नहीं, लेकिन काफ़ी बड़ी इंडियन ग्रोसरी शॉप है। मुझे याद है जब हमारी पहली दिवाली थी ना CANADA में, तब भी हम इस जेरार्ड स्ट्रीट पे आए थे। ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लोर नहीं करा था, लेकिन हम इस दुकान में ज़रूर गए थे और हमने अपनी पहली दिवाली की मिठाइयाँ यहीं से ली थी। सो अभी अंदर चलते हैं और सामान दिखाते हैं इस ग्रोसरी शॉप में क्या क्या मिलता है। मुझे ये नहीं पता था कि हमें यहाँ पे ये भी देखने को मिलेगा, पतंजलि का सामान। भाई साहब पतंजलि भी है यहाँ पे यार, बहुत सही।
पूजा वगैरह का सामान भी पड़ा है यहाँ पे सारा, और इनफैक्ट ये सारी अगरबत्तियाँ, और नीचे देखो अगर आप, ये चकला बेलन भी पड़ा हुआ है। तो इसलिए अगर आप INDIA से आ रहे हो, बहुत ज़्यादा कोई सामान भर भर के लाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे काफ़ी कुछ मिल जाता है।
लो जी, यहाँ पापड़ भी मिल रहे हैं रंग बिरंगे। खाए किसी ने आपने? मैं तो बहुत ज़्यादा खाती थी इनको। <laughs>
इस स्ट्रीट की ना फील बहुत ही एकदम इंडियन वाली है। जैसे अब मुझे नहीं पता, जो जो दिल्ली से उनको पता होगा, जैसे करोल बाग है या कमला नगर है ना, एकदम वैसी वाली फील है। और जो खुशबू भी आ रही है ना, वो भी जो इंडियन खानों की होती है ना, वो अपना कढ़ाई पनीर और शाही पनीर वाली, वैसी वाली खुशबू है।
मंदिर की घंटी ये लेनी थी हमें। यहाँ पे प्रेस्टीज के कुकर भी मिल रहे हैं।
INDIA में होती है ना वो जो दुकानें, बर्तन भंडार, एकदम वैसी वाली फील है इस दुकान की।
ये सबसे बड़ी इंडियन शॉप लग रही है, लेकिन अभी भूख बहुत तेज़ लग रही है, तो हम पहले कुछ खाना पीना करेंगे और फिर शायद यहाँ आके इसको चेकआउट कर लेंगे।
सो एक रेस्टोरेंट ये भी है, लेकिन अभी हम यहाँ नहीं जा रहे। रीज़न बीइंग हमारा जाने का मन है उधर मोती महल, सो वहाँ चलते हैं। तो यहाँ हम इसलिए आए हैं क्योंकि यहाँ के ना छोले भटूरे बहुत फेमस हैं, और इनफैक्ट जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं ना, सबकी टेबल पे एक एक प्लेट चना भटूरा की ज़रूर है। और अगर आप उधर देखो, लाइन इतनी लंबी लगी हुई है ना, इतनी लंबी लाइन है कि ऑर्डर आने में कम से कम 20 से 25 मिनट लगेंगे। लेकिन फील इतनी ज़बरदस्त आ रही है ना, सारे अपने देसी भाई बहन बैठे हुए हैं, हिंदी में बात बात चल रही है, इतना मज़ा आ रहा है ना। हाँ ये जी, चलो टूट पड़े इतने सालों बाद।
बहुत सही लग रहा है।
ये एपिक है। जनरली ना, मतलब इंडियन खाना तो कई जगह मिल जाता है, लेकिन मसाले के पर्सपेक्टिव से मैं अगर बताऊँ ना, तो थोड़ा डिसअपॉइंट होने को ही मिलता है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा अंग्रेज़ों के हिसाब से भी बनाते हैं, थोड़ा स्पाइसेस कम रखते हैं। लेकिन ये इतना मसालेदार है ना, इतना चटपटा, इतना बढ़िया लग रहा है ना, मतलब बिल्कुल आप डिसअपॉइंट नहीं होगे अगर आप यहाँ पे आके छोले भटूरे खा रहे हो। It's epic. सो अब जब हमारी पेट की आग बुझ गई है, तो अब हम कंटिन्यू कर सकते हैं इस इंडियन बाज़ार को एक्सप्लोर करना।
लेकिन अब छोले भटूरे खा लिए हैं तो उसके बाद मन कर रहा है कि कुछ मीठा भी हो जाए, तो मन कर रहा है कि वहाँ पान वाली दुकान पे चलते हैं।
हम जी तो पान हम खा रहे हैं, खाएं। अब चलते हैं इस दुकान में।
इस शॉप में चिकन के कुर्ते के मटेरियल भी है और मुझे चिकन का मटेरियल बहुत अच्छा लगता है, तो एलिगेंट।
अभी तक हमने जितनी शॉप्स देखी हैं उसमें सबसे ज़्यादा मेंस का यहाँ पे है, और नेहरू जैकेट्स की कलेक्शन इतनी ज़्यादा है ना।
यहाँ मुझे साड़ी का ब्लाउज़ भी मिल गया, जो अपनी साड़ी के साथ है वो तो कोई फिटा नहीं रहे हम, तो बाई चांस जो बने बनाए आते हैं वो वाला ब्लाउज़ भी मिल गया। ये अब हमें पूजा का, मंदिर का थोड़ा बहुत सामान लेना था, जैसे दिवाली पे शुभ दीपावली होता है, वो और कहीं तो दिखा नहीं, शायद इस दुकान पे मिल जाए, तो चलो चलते हैं, चेकआउट करते हैं। ऑलराइट, सो फाइनली हम इस शॉप के बाहर आ चुके हैं। बेसिकली ये मंदिर से रिलेटेड सारा सामान था यहाँ पे। आप मूर्तियाँ ले लो, आप फ़ोटोग्राफ्स ले लो, जितने भगवान जी हैं सबकी, और दिवाली से रिलेटेड भी जो शुभ दीपावली का साइन होता है या कुछ भी डेकोरेशन के लिए होता है, वो सब कुछ अवेलेबल था ईजिली यहाँ पर। तो डेफिनेटली चेकआउट करना अगर आपको मंदिर से रिलेटेड कुछ भी सामान चाहिए हो या पूजा से रिलेटेड कुछ भी सामान चाहिए हो, यहाँ आसानी से मिल जाएगा।
अब हमारा अगला स्टॉप ओवर है लाहौर टिक्का हाउस। ये एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है जहाँ पे मतलब which is famous for इनके कबाब्स वगैरह, लेकिन यहाँ पे बाकी भी जो इंडियन चाट वगैरह होती है ना, जैसे भेलपूरी या गोलगप्पे, ये भी बहुत ही सही मिलते हैं। मुझे याद है हम एक बार यहाँ पे आ चुके हैं और बहुत सही थे, और स्पेशली हम गोलगप्पे खाने के लिए ही यहाँ पे आए हैं। लेकिन हाँ, इसके अलावा कुछ और भी ज़रूर खा लेंगे हम।
और अगर आपको यहाँ आना है तो दिमाग में मान के चलिए कि भीड़ तो मिलने वाली है, वेट ज़रूर करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत फेमस है ये, और अंग्रेज़ और हर कोई मतलब इंडियन पाकिस्तानी सब आते हैं यहाँ खाने, और बहुत ही अच्छा खाना।
हाँ, और हाँ, और गाइस ऐसा नहीं है कि जो भी इंडियन या पाकिस्तानी रेस्टोरेंट हो तो वहाँ पे आपको सिर्फ इंडियन ही मिलेंगे। इनफैक्ट पिछले 2.5 साल में जितनी इस मतलब 2.5 साल हो गए हमें CANADA में, जितनी बार भी हमने कोई भी इंडियन रेस्टोरेंट्स में गए हैं ना, इंडियन से ज़्यादा अंग्रेज़ या मतलब कैनेडियंस जो होते हैं वो वहाँ पे बैठे होते हैं और इंडियन डिशेस एंजॉय कर रहे होते हैं। सो हाँ, मतलब काफ़ी मज़ा आता है। बट हाँ, for now let's go to Lahore Tikka House.
तो हमारा डिसाइड हो गया है, हम खाने वाले हैं चिकन सीख कबाब, दही के गोलगप्पे और साथ में पाकिस्तानी खीर।
मैं Nishant के पीछे पड़ी थी कि यहाँ पर ज़रूर आना है और उसका मेन रीज़न था ये, यहाँ के गोलगप्पे, they are to die for.
ये सीख कबाब यहाँ की स्पेशलिटी है और वर्थ it है, इतना सही है ना,
So बस वापस जाने का टाइम आ गया है, पर हमने बहुत ही ज़्यादा इन्जॉय करा। ऐसा लगा इस स्ट्रीट पे आके, जेरार्ड स्ट्रीट पे आके ऐसा लगा कि बस INDIA वापस आ गया है। छोले भटूरे खाए, आसपास लोगों को बातें करते सुना, पान खाया, दिवाली के जो सजाने की जो सारा सामान होता है मंदिर का वो सब लिया। तो और फिर ख़त्म हमने कबाब और उससे करा है।
मतलब फील आई है। हाँ, कबाब और खीर के साथ हमने अपना दिन का मतलब जो है वो ख़त्म किया। तो आज जो है पूरी फील I, मतलब मज़ा आया कि हाँ भाई दिवाली है और दिवाली की शॉपिंग पे निकले हैं और प्रॉपर एक पूरी एक इंडियन स्ट्रीट में। तो मतलब होता है ना, जो हम इतनी INDIA से इतनी दूर आते हैं तो कभी कभी कोई चीज़ें होती हैं जो हम मिस करते हैं, लेकिन इस स्ट्रीट में आके ना इतनी अच्छी फील I ना, तो ज़रूर मतलब अगर आप Toronto आ रहे हो तो डेफिनेटली एटलीस्ट एक या दो बार, हाँ अगर मिस कर रहे हो, INDIA बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो, तो एक बार इस स्ट्रीट में ज़रूर आ जाना, सारा मतलब आपका जो गुमार है ना पूरा हो जाएगा।
और INDIA मिस कर रहे हो बहुत ज़्यादा। <laughs>
<laughs> तो हाँ, बस अभी इसके साथ अपनी वीडियो एंड करते हैं। I hope आपको हमारा आज का व्लॉग अच्छा लगा हो, आपको भी हमारे साथ इस इंडियन बाज़ार में घूमने का मज़ा आया हो। एंड if so तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी। तब तक के लिए बाय बाय।